यार सबसे पहले I am really sorry for my audio quality मैंने नया माइक लिया तो मुझे अभी तक उसकी सेटिंग समझ में नहीं आ रही। सो प्लीज़ मेरी इस वॉइस को बर्दाश्त कर लेना जो वीडियो में है। एंड I am sure कि नेक्स्ट वीडियो बनाने से पहले मैं कोई ना कोई ऑडियो सेटिंग सेट कर लूँगा कि मेरी वॉइस क्वालिटी बेहतर हो सके। अगर तुम लोगों ने अभी apex legend खेलना स्टार्ट किया है तो मोस्ट प्रोबेबली तुम लोगों को नहीं पता होगा मैं जिस लेजेंड के बारे में बात करने जा रहा हूँ इस वीडियो में। We all know कि Respawn before the new season release बहुत सी चीज़ें रिमूव कर देता है apex से लाइक लेजेंड की स्किन्स लेजेंड की abilities and guns also but सबसे बड़ा प्रैंक apex वालों ने कम्युनिटी के साथ उस वक्त किया जब उन्होंने एक लेजेंड को चोत के रख दिया। सो ऑलमोस्ट दो साल पहले सीजन थ्री जब आया था तो रिस्पॉन ने न्यू लेजेंड रिलीज करना था फॉर सीजन फोर एंड बहुत से लीक्स बता रहे थे कि सीजन फोर का लेजेंड जो है वो रेवेनेंट होगा। बट रिस्पॉन ने सोचा क्यों ना apex community को फुद्दू लगाया जाए, क्योंकि बहुत से लोग श्योर हैं कि सीजन फोर का लेजेंड रेवेनेंट होगा। सो उन्होंने एक फेक लेजेंड बनाया जिसका नाम Forge था, उसकी एबिलिटीज बनाई, उसकी बैक स्टोरी बनाई इवन बहन चौदह ने उसका ट्रेलर भी बना दिया और apex फाइल के अंदर उस लेजेंड का नाम डाल दिया ताकि apex community वालों को लगे कि सीजन फोर का लेजेंड रेवेनेंट नहीं Forge है। एंड then season four के रिलीज होने से पहले रिस्पॉन वालों ने एक ट्रेलर निकाला, उसमें रेवेनेंट को दिखाया कि उसने Forge की गांड मार दी है। साले ने बहन उसको जान से मार दिया। ये सब चुतियाप करने का मेन रीजन ये था कि back in season two and three Apex legend new थी एंड रिस्पॉन हाइप क्रिएट करना चाह रहा था। एंड ऑल्सो वो नहीं चाह रहे थे कि उनके अनरिलीज लेजेंड लोगों को पता लगे। सो, उन्होंने एक फेक लेजेंड को सीजन फोर के न्यू लेजेंड से ही मरवा दिया। So what are your thoughts अगर रेवेनेंट की जगह Forge होता गेम में do you think वो एक अच्छा लेजेंड होता? है क्योंकि भैंचोद रेवेनेंट तो गांड मरवा रहे हैं लीस्ट पिक लेजेंड्स में।